राधे राधे एवरीवन, आप सभी के परिवार को हमारे परिवार की तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो देखिए, होली की स्थापना किस प्रकार से आप घर पे कर सकते हैं, क्या महत्व होता है, उससे संबंधित सारी वीडियोस मैंने चैनल पे अपलोड कर दी हैं। आप एक बार उन सारी वीडियोस को ज़रूर चेकआउट करें। प्लेलिस्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पे दे दूंगी, आप ज़रूर उन्हें देखें। आज का जो वीडियो विशेष है वो है कि होलिका के दिन हम किस प्रकार से विशेष उपाय कर सकते हैं। बहुत ही विशेष उपाय है, बहुत ही सिंपल साधारण सा ये उपाय है कि होलिका के दिन हमें, देखिए दिवाली पर तो हम दीपदान करते हैं, लेकिन होलिका पर विशेष रूप से दीपदान अवश्य करना चाहिए। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा आपको इससे फ़ायदा होने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप करे आप पूरा ज़रूर देखें। तो होली की हमने स्थापना कर ली है और हम जो बड़ी होली होती है ना, उससे अग्नि ला करके अपनी होली को इसको प्रज्वलित करते हैं, इसका दहन करते हैं। और घर में जो पुरुष होते हैं ना, वही होलिका का दहन करते हैं। एक प्रश्न आया था कि मैम घर में पुरुष नहीं है तो हम क्या करें। देखिए, अगर मजबूरी है तो मजबूरी में आप कर सकती हैं, लेडीज़ कर सकती हैं, लेकिन लेडीज़ होलिका का पूजन करती हैं, दहन पुरुष करते हैं। सुबह शाम दोनों टाइम आप पूजन कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम है तो क्या कर सकते हैं, होलिका का दहन आप भी कर सकते हैं अगर कोई भी समस्या है। लेकिन जैसे होता है ना कि एक परंपरा जो होती है वो यही है कि पुरुष ही होलिका का दहन करते हैं। तो हम अग्नि लेकर के आए हैं और ये कार्य मैं अपने बेटे से करा रही हूँ। अग्नि हमने डाल दी है, बड़ी होली से लेकर के आए हैं और इसमें हम माचिस नहीं दिखाते हैं, उसी अग्नि से इसमें अग्नि स्वयं ही प्रकट हो जाती है। तो इसके ऊपर हम यहाँ पर भोग प्रसाद में हमने गुड़ बताशे रख दिए हैं, कपूर रख दी है, लौंग इलायची सामग्री सब चीज़ें हम इस पर चढ़ाते हैं। तो बहुत ही शुभ और कल्याणकारी होता है होलिका का दहन अपने घर में भी करना, क्योंकि जब इस यज्ञ में हम इन सामग्रियों की आहुतियाँ देते हैं तो चारों ओर का वातावरण एकदम शुद्ध हो जाता है। घी की आहुतियाँ देंगे और एक बात ज़रूर रहती है, चाहे कितना ही भी धुआं आता रहे, हमें इसमें माचिस नहीं दिखानी होती है। बेशक अगर नहीं जल पा रही होली, आपके बुरकले गीले हैं तो आप चाहें तो हवा कर सकते हैं पंखे से, लेकिन इसमें माचिस नहीं दिखाई जाती है। इस प्रकार से करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न भी है, क्योंकि इस टाइम मौसम परिवर्तन हो रहा होता है और चारों ओर आगे गर्मियों से जो रोग होने वाले होते हैं ना हमारे, वो होने की संभावना रहती है। तो उससे पहले हम अपने वातावरण का परिशोधन कर लेते हैं इस तरीके से यज्ञ करके। इसीलिए तो आप सोचिए कितना महत्वपूर्ण है ये यज्ञ कि बड़े लेवल पे पूरी कॉलोनी में, पूरे गांव में एक बहुत बड़ा यज्ञ का आयोजन होता है। तो हमें इस यज्ञ का घर घर में भी आयोजन करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर बेटे ने तो पूजन कर लिया है और उसके बाद में मैं भी पूजन कर लेती हूँ। घर में जितने भी परिवार के सदस्य हों इस हवन में सभी को आहुतियाँ देनी चाहिए। होलिका में इस प्रकार से सभी को घी सामग्री, कपूर, लौंग और भोग सामग्री सब कुछ अर्पित अर्पित करना चाहिए। इनकी परिक्रमाएं करनी चाहिए, जो कि बालियाँ अर्पित करनी चाहिए।
तो जौ की या गेहूँ की बाली अर्पित करनी चाहिए। इस होलिका पूजन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस चैनल पे हैं, आप उन्हें ज़रूर देखें। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोस हैं दोस्तों। उनकी प्लेलिस्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन में दे दूँगी, आप उन वीडियोस को भी एक बार ज़रूर देखें। बहुत ही ज़्यादा जानकारी भरी वो वीडियोस हैं। तो इस प्रकार से सभी को होलिका का पूजन करना है। अगर आपके घर में होलिका रखी जाती है तो बहुत अच्छी बात है, इसी प्रकार से आप घर में ही पूजन कर सकते हैं, बाहर भी कर सकते हैं। नहीं रखी जाती है तो कोई बात नहीं, आप बाहर जा कर के पूजन कर लें। ये जो आँच होती है ना, इसको हाथ ऐसे करके तापना चाहिए, प्रार्थना करनी चाहिए अग्निदेव से कि हमारे जीवन के ऐहिक दैविक जितनी भी ताप है, संताप है, शोक है और रोग हैं, वो सब इस अग्नि से पवित्र हो जाएं, इस अग्नि में वो समाप्त हो जाएं। तो इस प्रकार से हम प्रार्थना करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक विशेष उपाय जो हमें होली के दिन करना होता है। दीपावली पर दीपदान सभी करते हैं, होली के दीपदान के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण ये जानकारी देने आई हूँ कि होलिका की रात में भी हमें एक दीपदान करना चाहिए, क्योंकि देखिए पूर्णिमा की तिथि होती है, संपूर्ण तिथि होती है, माता महालक्ष्मी की जयंती भी इस दिन मनाई जाती है और उनका भी पूजन किया जाता है, हनुमान जी का पूजन किया जाता है, दुर्गा माँ का पूजन किया जाता है, पितरों का पूजन किया जाता है। तो इस दिन हमें दीपदान अवश्य रूप से करना चाहिए। कम से कम एक दीपक अवश्य रूप से जलाएं। तो एक मिट्टी का आप दीपक ले लें, बड़े साइज़ का आप दीपक लें इस तरीके से, और ये सरसों के तेल का दीपक जलाया जाता है इस प्रकार से। और उसमें आप बाती लगा लें। बाती आपको देखिए, दो बातियाँ आपको इस प्रकार से लंबी करके लगानी है। इस तरीके से आप बाती इसमें लगा लें ऐसे। और इस दीपक को जो हमें जलाना होता है, इसमें दो बातियाँ ही लगानी है हमें इस तरीके से। ज़्यादातर हमें दो ही बातियाँ लगानी चाहिए, या तो आप उनको एक साथ बट लें, उसके बाद में जलाएं। और इस दीपक को हमें जलाना होता है होलिका की अग्नि से हमें इसे जलाना होता है। अगर आपने घर में होलिका रखी है, उनका दहन किया है, तो उस अग्नि से आप आराम से जला सकते हैं। नहीं तो आप जो बड़ी होली है ना, वहाँ से अग्नि ला करके इस दीपक को जलाएं। और इस दीपक को आप अपने घर के मंदिर में या फिर कहीं पर भी सुरक्षित जगह पर रख दें और पूरी रात हमें ये दीपक जलाना होता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा उत्तम उपाय है होलिका की रात में। तो कहते हैं कि इस दीपक को प्रज्वलित करने से होलिका की रात में हमारे घर में सुख समृद्धि आती है, रोग शोक का नाश होता है और हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा उन्नति आती है। तो आज की रात में, यानी कि होलिका की रात में आप इस दीपदान को अवश्य रूप से करें। दोस्तों, कभी-कभी ऐसे प्रश्न आते हैं कि मैं भी थोड़ा सा असमंजस में पड़ जाती हूँ। बच्चे पूछते हैं या फिर जो भी हैं हमारे व्यूवर्स हैं वो पूछते हैं कि होलिका किस दिन है। देखिए, होलिका तो एक ही होती है, दूसरा जो दिन होता है वो होता है दुरहंडी का, वो रंग का दिन होता है। तो होलिका का दिन पहला दिन होता है, दूसरा रंग का दिन होता है। तो दीपक को आपने देखा होगा, मैंने पुष्प का आसन दिया है, आप चावल के आसन पर भी रख सकते हैं। और नेक्स्ट डे देखिए हमारी होलिका ठंडी हो चुकी है, लेकिन हमारा दीपक जल रहा है, यानी कि ये दीपक हमें पूरी रात जलाना है। और होलिका की राख बहुत ही ज़्यादा अमूल्य होती है, इसे आप संभाल करके रखें, बहुत ही ज़्यादा काम आती है।
इसे अगर आप गणगौर पूजते हैं तो पिंडियाँ भी बनाई जाती हैं और आप इसे भस्म के रूप में भी भोले शंकर पर भी अर्पित कर सकते हैं और घर में भी यूज़ कर सकते हैं बच्चों के माथे पे भस्म लगाने के लिए। और ये दीपक अभी भी जल रहा है, तो आप भी इस उपाय को ज़रूर करें, होलिका की रात में ज़रूर जलाएं। दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। कमेंट बॉक्स में राधे राधे, हैप्पी होली कुछ भी आप लिख सकते हैं। आप सभी के कमेंट्स और आपका जो लाइक है ना वो हमारे लिए बहुत बड़ा प्रेरणा का स्रोत होता है। दोस्तों बहुत ज़्यादा मेहनत करके आपके लिए वीडियोस लेकर के आते हैं, तो कमेंट ज़रूर करा करिए, लाइक ज़रूर करा करिए दोस्तों। और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो ये विशेष दीपदान आपको होली की रात में ज़रूर करना है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी अपना ध्यान रखिए, होली अच्छी प्रकार से मनाइए दोस्तों। राधे राधे, जय श्री राधे।